सलमान खान के शो बिग बॉस में आए दिन लड़ाई झगड़े देखने को मिल रहे हैं। हाल ही में मेकर्स ने नया प्रोमो जारी किया है। उसमें घर वालों के बीच नए टाइम गॉड को लेकर जंग छिड़ी हुई है। वहीं टास्क के दौरान एडन रोज और rajat dalal के बीच घमासान देखने को मिलेगा। वहीं अब घर के अंदर एक बार फिर से टाइम गॉड बनने की रेस शुरू हो गई है और सभी अपने अपने मुखौटों से बाहर निकल रहे हैं। हर दिन नए तमाशे का इंतजार करने वाले दर्शकों के लिए घर वाले इस बार बड़ा अच्छा कलेश लेकर हाजिर हो रहे हैं। बिग बॉस 18 का नया प्रोमो रिलीज हुआ है, जिसमें rajat dalal एडन रोज को धोखा तो दे देते हैं, लेकिन इसके बदले में वो जो कहती हैं वो कान से खून निकालने के लिए काफ़ी है। आइए आपको बताते हैं आखिर एडन का गुस्सा rajat dalal पर क्यों फूटा। बिग बॉस 18 नौवें हफ्ते में एंटर कर चुका है। अपकमिंग एपिसोड में शो में नए टाइम गॉड के लिए टास्क देखने को मिला। नए प्रोमो में विवियन, ईशा और एडन में टाइम गॉड बनने की जंग देखने को मिल रही है। वहीं बीते एपिसोड में rajat dalal एडन को कहते नजर आते हैं कि वो इस टास्क में उन्हें सपोर्ट नहीं करने वाले हैं। प्रोमो में देखने को मिला कि रजत उन्हें टास्क में धोखा दे देते हैं। इसके बाद एडन का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है। इसके बाद बिग बॉस 18 में टाइम गॉड बनने के लिए ईशा सिंह, एडन रोज और विवियन डिसेना आपस में भिड़ रहे हैं। हमेशा की तरह इस रेस के विनर बनने के लिए उन्हें कुछ ऐसा करना होगा जो पूरे गेम को पलट सकता है। बिग बॉस ने इन इस रेस के तीनों दावेदारों को मज़ेदार कार्य सौंपा, जिसमें हर एक को किसी भरोसेमंद इंसान के कंधों पर बैठना होगा। बिग बॉस 18 के घर के अंदर नौवें हफ्ते का टाइम गॉड बनने की ज़बरदस्त जंग शुरू हो गई। शो के प्रोमो में इसका मज़ेदार नज़ारा देखने को मिला, जहां एडन रजत को जमकर सुनाती दिखी। एडन ने रजत को 10 मुंह का नाक तक कह डाला। एडन रजत को कहती हुई नजर आती हैं, तुमने गलत वाइल्ड कार्ड से पंगा लिया है, टाइम गॉड बनूं या ना बनूं तुझे नहीं छोड़ूंगी। 10 मुंह वाला जहर उगलने वाला नागिन। एडन ने दिग्विजय राठी को छोड़ने के लिए रजत का मजाक उड़ाया। रजत ने कहा चूंकि दिग्विजय ने उनकी जगह कशिश कपूर को चुना, इसलिए वो अब राठी को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। इसके बाद एडन ने rajat dalal का मजाक उड़ाया और कहा, गलत वाइल्ड कार्ड समझ लिया है तूने, टाइम गॉड बनूं या एलिमिनेट हूं, तेरे से नहीं बनूंगी मैं। रजत ने भी एडन को आड़े हाथों लेते हुए कहा, जितनी मर्जी चिल्ला ले एडन, तेरे जैसा और 10 लाख के चिल्ला ले, फिर भी कुछ नहीं होगा। एडन ने उन पर तंज कसते हुए कहा, तेरे जैसे 10 और rajat dalal लेके आ चल। एडन के जवाब देते हुए रजत कहते हैं, जितनी मर्जी चिल्ला ले एडन, तेरे जैसे को मैं मुंह न लगाता, मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला। इस सब पर एडन कहती है, तेरे जैसे दस रजत ले आऊंगी। ये सब घमासान आज के एपिसोड में देखने को मिलेगा। अब देखना ये होगा कि कौन घर का नया टाइम गॉड बनता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी इस पर अगर आपकी कोई राय है तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ऐसी जानकारी और आप तक हम पहुंचाते रहें।